हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे इस लर्निंग प्लेटफॉर्म BSc Bio Wallah में। स्टूडेंट, आज इस लेक्चर में हम आपके साथ डिस्कशन करने वाले हैं बीएससी फोर्थ सेमेस्टर, यानी कि फोर्थ सेमेस्टर जो है बीएससी का, कुछ यूनिवर्सिटी है जिसमें एमसीक्यू एग्ज़ाम होने वाला है, तो उन स्टूडेंट के लिए ये वीडियो मोस्ट इम्पॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि हम इस लेक्चर में आज यूनिट वन बॉटनी के यूनिट वन के मोस्ट इम्पॉर्टेंट एमसीक्यू को सॉल्व कराने वाले हैं। ठीक है, तो आज इस लेक्चर में यानी कि इस पीडीएफ में जो है दिखा आपको है, इसमें हम यूनिट वन का, ठीक है, एक यूनिट के एमसीक्यू को सॉल्व कराएंगे। चलो, ये बॉटनी का है, ऐसे ही हम लोग जूलॉजी का भी सॉल्व कराएंगे। ठीक है, यूनिट वाइज यूनिट यानी कि एक एक यूनिट का। ठीक, तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, समझते हैं, क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। पहला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, how many centres of origin of cultivation plant were proposed by Vavilov in 1926। पहले देखिए, वेविलोव एक साइंटिस्ट थे, ठीक है, जिन्होंने बहुत सारे सेंटर का मतलब होता है केंद्र, बहुत सारे सेंटर्स के बारे में बताया जहाँ पे प्रोडक्शन होता है नए नए प्लांटों का, नए नए प्लांट की ओरिजिन की जाती है, कल्टीवेट की जाती है। तो 1926 में उन्होंने आठ सेंटर के बारे में बताया था, ठीक, जिसमें से कुछ सेंटर आपके इंडिया में है, कुछ सेंटर अमेरिका में, कुछ चीन में, ठीक है, ऐसे ऐसे अलग अलग कंट्री में इसके सेंटर हैं। ठीक, इंडिया में भी कई इसके कई जगहों पे इसके सेंटर बनाए गए। ठीक है, तो 1926 में आठ सेंटर उन्होंने बताया था। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, according to Vavilov the primary centre of origin of turmeric. Vavilov scientist थे, उनके अनुसार जो सबसे पहला सेंटर बनाया गया था टर्मरिक का, टर्मरिक मतलब हल्दी का जो सेंटर बनाया गया था वो कहाँ था? हिमालयन, हिमालयन सेंटर था। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, the primary centre of origin of maize, maize का क्या प्राइमरी सेंटर है? ठीक है, तो वो है सेंट्रल अमेरिकन सेंटर। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, Babylon centre of origin of crop plant are mainly located in, जो क्रॉप प्लांट की ओरिजिन ऑफ सेंटर है वो कहाँ पे लोकेटेड है, यानी कहाँ पे स्थित है? तो हिल एरिया में, ट्रॉपिक रेंज के हिल एरिया में यानी कि पहाड़ी के क्षेत्रों में प्रेजेंट है। ठीक है, लोअर रेंज और हिल एरिया में ये प्रेजेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, the primary centre of origin of sugar cane, sugar cane का प्राइमरी सेंटर कहाँ पे? तो वो भी हिमालयन पे है। फिर पूछ रहा है कि which part of saffron, saffron मतलब केसर, ठीक है, जिसका बॉटनिकल नेम है क्रॉकस सेटाइवस, ठीक है, flower is used for the harvesting of kesar और सेफ्रान। कि ये पूछा जाता है कि जो सेफ्रान होता है, सेफ्रान यानी कि केसर, फ्लावर का कौन सा पार्ट यूज किया जाता है केसर में, ठीक है। तो आपको पता होगा प्लांट का में जो फीमेल पार्ट होता है उसमें स्टाइल और स्टिग्मा पाया जाता है, तो वो पार्ट यूज होता है किसके लिए? केसर के लिए। तो देखिए जो प्लांट का फ्लावर होता है उसके टिप पे स्टाइल और स्टिग्मा पाया जाता है, ठीक है, और स्टिग्मा पाया जाता है, ठीक है, कुछ इस प्रकार से होता है वो स्टाइल और स्टिग्मा, ये ओवरी हो गया। तो इसका जो ऊपर का पार्ट होता है, टिप का पार्ट, स्टाइल और स्टिग्मा, वो यूज किया जाता है किसके रूप में? वो यूज किया जाता है आपके केसर में या फिर सेफ्रान में। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, सातवां क्वेश्चन है, which part of turmeric is use in spice. Spice means होते हैं मसाले। पूछा गया है कि जो स्पाइस होता है यानी कि मसाले में जो हल्दी होता है, हल्दी आपके मसाले में आता है, ठीक है, तो हल्दी का कौन सा पार्ट यूज किया जाता है? तो वो है राइजोम। ठीक, आगे बढ़िए। कॉमन ब्रेड व्हीट इज, यानी कि कौन से व्हीट की वैरायटी है, ठीक है, जिसका हम लोग ब्रेड यानी कि रोटी बनाते हैं, तो ट्रिटिकम एस्टिवम, गेहूं इसका यानी कि गेहूं ये है जो जिसका हम लोग ब्रेड बनाते हैं, ठीक है, ट्रिटिकम एस्टिवम। आपसे पूछा है मैन मेड सीरियल कौन सा है? मैन मेड सीरियल यानी कि ये तो क्या थे, ये तो आप कह सकते हैं कि नेचुरल सीरियल्स थे, लेकिन ये क्या है, ये मैन मेड सीरियल कौन है? तो मैन मेड सीरियल ट्रिटिकेल है, जिसमें किया क्या गया था, राई और वीट के प्लांट को आपस में क्रॉस करा के एक नई प्लांट बनाया गया था, जिसको हम लोग ट्रिटिकेल के नाम से जानते हैं। ठीक, तो देखिए जो ट्रिटिकेल जो राई है वो एक प्रकार का आप कह सकते हैं कि गेहूं की तरह ही, जौ जानते होंगे आप, जौ की तरह बार्ली की तरह दिखाई पड़ता है। जितना क्रोमोसोम नंबर राई में होता है सेम क्रोमोसोम नंबर कितने किसमें होता है, वीट में। ठीक है, ठीक, तो हाँ मैन मेड सीरियल यानी कि ट्रिटिकेल है, जिसमें ट्रिटिकम एस्टिवम यानी कि वीट के प्लांट को और राई के प्लांट को आपस में क्रॉस करा के, ठीक है, एक नई प्रजाति बनाई गई है जिसको हम लोग कहते हैं ट्रिटिकेल। ठीक, जो ट्रिटिकेल है वो फर्स्ट मैनमेड सीरियल है। ठीक, इसमें जो क्रोमोसोम नंबर था वो 56 है। कितना है? 56 है, जिसको हम लोग ऑक्टाप्लॉइड के नाम से भी जानते हैं। ठीक है, देखिए इसमें हुआ क्या है, आपको मैंने किसी लेक्चर में बताया भी है। ठीक, इसमें वीट, वीट का जो प्लांट होता है, ठीक है, और आप बार्ली यानी कि जौ देखते हैं उसकी तरह से दिखाई पड़ने वाला राई होता है। ठीक, जिसको हम लोग सिकल सीरियल के नाम से जानते हैं। जो ट्रिटिकम एस्टिवम होता है इसमें जो क्रोमोसोम नंबर होता है वो 21 पेयर होता है, यानी कि 42 क्रोमोसोम पाए जाते हैं। इसमें क्या होता है, 14 क्रोमोसोम होता है, यानी कि सात, हैप्लॉइड देखें तो 7, डिप्लॉइड देखें तो 17। इसमें हैप्लॉइड कितना होता है 21 और डिप्लॉइड कितना होता है चौ बयालीस। तो 42 और ये मिला के टोटल 56 क्रोमोसोम वाला ये प्लांट बनाया गया है। ठीक है, तो इसको हम लोग ऑक्टाप्लॉइड के नाम से भी जानते हैं। ठीक है, ऑक्टाप्लॉइड, ठीक है, ऑक्टाप्लॉइड के नाम से जानते हैं। ठीक, तो टोटली इसमें आप कह सकते हैं कि 28 पेयर ऑफ क्रोमोसोम पाया जाता है। ठीक, 28 पेयर ऑफ क्रोमोसोम, लेकिन क्रोमोसोम की नंबर देखें तो 56 हो जाता है, इसलिए उसको हम लोग ऑक्टाप्लॉइड के नाम से जानते हैं। ठीक है, जो राई होता है वो जो है कि क्वालिटी में कुछ बेटर होते हैं। ठीक है, जैसे आप लोग सुने होंगे कि घोड़े और गधे में क्रॉस करा करके क्रॉस कराया गया था तो खच्चर बन गया था, लेकिन उसका उद्देश्य क्या था कि भाई घोड़े की तरह वो तेज दौड़े और सामान को गधे की तरह ढोले, लेकिन ऐसा हुआ नहीं, वो खच्चर बन गया था। तो उसी तरीके से इसको भी क्रॉस करके बनाया गया है। राई क्या होता है, वो पहाड़ी के क्षेत्र में उगते हैं, ज़्यादा टेम्परेचर पे भी सर्वाइव कर जाते हैं, लो टेम्परेचर पे भी सर्वाइव कर जाते हैं। तो इस कंडीशन को देख करके उसको बनाया गया था। ठीक है, ये कैसे होते हैं? ऑक्टाप्लॉइड होते हैं, ठीक है, ऑक्टाप्लॉइड। अब बात आती है जो ट्रिटिकम एस्टिवम होता है उसकी क्या प्लॉइडी है, तो वो हेक्साप्लॉइड होते हैं, ठीक है, हेक्सा, ठीक है, हेक्साप्लॉइड होते हैं। लेकिन जो मैड मेड ट्रिटिकल, ट्रिटिकेल है वो ऑक्टाप्लॉइड होता है, ठीक। आगे बढ़िए, देखिए यहाँ पे भी बताया भी गया है triticale is the intergenic hybrid between wheat और राई। राई और वीट के बीच में दो अलग अलग जीनस के बीच में है, तो क्या हुआ? इंटरजेनिक, ये अलग जीनस है वीट और राई अलग अलग जीन के हैं, जीनस के हैं, तो ये दोनों के बीच में क्रॉस करके बनाया गया था ट्रिटिकेल, ठीक है, जो अभी मैंने आपको बताया था। फ्रूट इन सीरियल, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है फ्रूट इन सीरियल is, यानी कि कौन से फ्रूट है जो सीरियल्स में आते हैं, जो तो उसका नाम है कैरियोप्सिस, ठीक है। चलिए, पोर्टिकल नेम ऑफ राइस, तो ओराइजा सटाइवा यहाँ पे है, ठीक है। ओराइजा सटाइवा जो है कि ये राइस का बॉटनिकल नेम है, ठीक है। आगे बढ़िए, Aleurone layer in the seed of cereals in rich, जो सीरियल्स होते हैं, यानी जो यहाँ पे पूछा गया है एलियोरेल मतलब सीरियल में जो सीड होता है, सीरियल्स का जो सीड होता है उसके बाहर एक लेयर पाई जाती है, एरियोरोन की लेयर, ठीक है, एरियोरोन की लेयर जो क्या होता है, प्रोटीन की बनी होती है। तो ये बताया कि जो उसके बाहर जो रेल, लेयर होती है वो प्रोटीन की बनी होती है। लेकिन साधारणतः जो सीड होते हैं उसमें कार्बोहाइड्रेट पाया जाता है, सीड के अंदर कार्बोहाइड्रेट होगा, लेकिन जो उसकी बाहर की जो लेयर होती है वो कैसी होती है, प्रोटीन की बनी होती है, ठीक। आइए, major food crops of the world belong to family Poaceae. देखिए जितने भी अनाज के प्लांट होते हैं वो पोएसी फैमिली से बिलोंग करते हैं, चाहे आपका गेहूं हो, चाहे आपका मक्का हो, चाहे आपका जौ हो, चाहे बाज बार्ली हो, ठीक है, ये सब किस फैमिली से बिलोंग करते हैं, पोएसी फैमिली को। पोएसी फैमिली को हम लोग ग्रास फैमिली के नाम से भी जानते हैं, ठीक। तो सबसे ज़्यादा जो ये फैमिली होती है पोएसी फैमिली, यानी कि इसमें जो सीरियल्स आते हैं वो साधारणतः गेहूँ, आपका चावल, मक्का, ठीक है, बाजरा, ये सब चीज़ें आती हैं, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है मेजर सीरियल्स आर, मुख्य रूप से कौन कौन सीरियल है, तो गेहूं, चावल और मक्का, ये आपके मुख्य रूप से सीरियल में आते हैं। Golden rice is rich source of vitamin A. देखिए गोल्डन राइस क्या होता है, इसमें विटामिन ए की मात्रा ज़्यादा पाई जाती है, ठीक है। इसमें हुआ क्या था, ये बिहार में देखा गया, बिहार एक स्टेट है, ठीक, जहाँ पे देखा गया, क्योंकि आपको पता है बिहार में और जैसे कुछ राज्य हैं जहाँ पे ये देखा गया कि वहाँ पे चावल ज़्यादा खाते हैं लोग, ठीक है, चावल ज़्यादा खाते हैं। तो वहाँ पे देखा गया कि उन वहाँ के जो उस प्रदेश के जो ह्यूमन थे, आदमी थे, ठीक है, जो वहाँ की जनसंख्या थी, वहाँ पे देखा गया कि उनमें विटामिन ए की कमी पाई गई और विटामिन ए की कमी होने से उसमें बहुत सारे डिजीज देखने को मिले थे, ठीक है, बहुत सारे डिजीज देखने को मिले थे। तो सोचा गया कि भाई जब यहाँ के लोग ज़्यादा चावल को पसंद करते हैं, क्यों ना इस प्रकार का चावल बनाया जाए जिसमें विटामिन ए की मात्रा हो। तो उस दौरान गोल्डन राइस को बनाया गया था जिसमें विटामिन ए की मात्रा ज़्यादा थी, ठीक। देखिए यहाँ पे पूछ दिया गया मेज का बॉटनिकल नेम, तो वो राइजा सटाइवा है, ठीक है। Rice is the principal source of starch, starch rice में ज़्यादा पाए जाते हैं, ये आपको भी पता होगा। अगला पूछा है कि जो दालचीनी होता है उसका बॉटनिकल नेम क्या है, तो दालचीनी का जो बॉटनिकल नेम होता है सीनामोनॉन, ठीक है, सीनामोनम जिलासिकम, ठीक है, जिलानिकम इसका बॉटनिकल नेम है, ठीक है, सीनामोनान जिलानिकम, ठीक है। क्लोव इज द, क्लोव क्या है, क्लोव का मतलब होता है लौंग, लौंग आप लोग देखते हैं तो लौंग का जो फ्लावर होता है आप देखते हैं कि ऊपर की तरफ ऐसे बना होता है, ठीक है, आप जनरली देखते हैं ना ऐसे ऐसे वो बना होता है, ठीक है। तो ये क्या होता है, फ्लावर होता है उसका, फ्लावर में बड यानी कि वो बड होता है, यानी कि खूब खिला हुआ फ्लावर नहीं रहता है, ठीक है, तो फ्लावर का बड होता है। Tea is the obtain from leaf, जो चाय होती है वो चाय की पत्ती से प्राप्त की जाती है और चाय की जो पत्ती है उसका बॉटनिकल नेम होता है कैमेरिया साइनेंसिस, ठीक है। आगे बढ़िए, the number of sustainable development goals यानी कि S D G, sustainable development of goal established by United Nation, ठीक है, यानी कि वो जो नेशन था वो सत्रहवां नेशन था, इसके बारे में हमें बहुत ज़्यादा जानकारी नहीं है कि क्या इसमें प्रोसेस होते हैं, ठीक है, तो सत्रहवां था वो, ठीक है। चलिए, द 230 यानी कि 2030 agenda for the sustainable development acknowledge, यहाँ पे नॉलेज की मीनिंग थोड़ी सी गलत हो चुकी है क्या, के एन ओ डब्ल्यू होना चाहिए, एक नॉलेज लिखा हुआ है, ठीक है। That all of all the nation must promote the action in the important areas, ठीक है। तो यानी कि जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट था उसको बहुत सारे कंट्री थे जिन्होंने प्रमोट करने की एजेंडा रखी है 2030 तक, जिसमें कुछ पीपुल थे, प्लानेट है, ठीक है, प्रॉस्पेरिटी है, पियांस है, ठीक है, कोलेब्रेशन है, तो इतनी सारी चीज़ें यहाँ पे ऐड हुई की, की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है the human activity that create the environmental damage with global consequence, ठीक है, इज। देखिए आपको पता है इन्वायरमेंट कब दूषित होता है, वातावरण कब दूषित होता है, जब नए नए फैक्ट्रियों को, नई नई इंडस्ट्री आती है तो उस जो कारखाने लगाए जाते हैं उनसे जो अपशिष्ट पदार्थ निकलते हैं, धुएँ निकलते हैं, ठीक है, एक्सक्रीटरी मटेरियल जो निकलते हैं, उससे इन्वायरमेंटल को क्या होता है, इफेक्ट पड़ता है। तो एक लाइन की बात कही जाए, अगर इंडस्ट्रियलाइजेशन किया जाए, बड़ी बड़ी फैक्ट्रियों को लगाया जाए, तो उस जगह का वातावरण दूषित हो जाता है, यानी कि इन्वायरमेंट डैमेज होते हैं। किसके कारण? इंडस्ट्रियलाइजेशन के कारण, उद्योग को, नए नए उद्योग को आने से। Social sorry social economical and ecological equality is the necessary condition for achieving, ठीक है। तो सस्टेनेबल डेवलपमेंट है जो कि एक इकोनॉमिकल और इकोलॉजिकल एक्टिविटी के लिए ज़रूरी है, ठीक है, सस्टेनेबल डेवलपमेंट। आपसे पूछा गया है यूएनसीईडी का फुल फॉर्म क्या है, तो United Nation Conference on Environment and Development, ठीक है। तो ये सब चीज़ें रट्टाफिकेशन की आपको इसको याद करना होगा। पूछा है पल्स में सबसे ज़्यादा क्या पाया जाता है, तो आपको पता है दाल में प्रोटीन पाई जाती है। आगे बढ़िए, यहाँ पे पूछा गया है the three E sustainability are, ये जो ई है, ई, इसके तीन क्या मतलब है, तो इसका तीन मतलब ये है इकोनॉमिक, इकोलॉजी और इक्विटी, ठीक है। यहाँ पे भी शायद था, यहाँ पे इकोनॉमिकल, इकोलॉजिकल और इक्वलिटी।
The six, six R of the sustainable, R का क्या पांच नाम हो सकते हैं, क्या चीज़ें हो सकती है? तो rethinks, reflex, reduce, renew, repair और रिसाइकिल। ठीक है, ये सब चीज़ें हैं इसकी। अब मैंने बताया था सीरियल जो अनाज होते हैं वो पोएसी फैमिली को होती है और उसको ग्रास फैमिली के नाम से भी जानते हैं। चलिए, which Indian state is known as the spice garden? तो केरला को। केरला में बहुत सारे क्या कह सकते हैं आपकी स्पाइस होते हैं, मसाले उगाए जाते हैं, मसाले की खेती होती है वहाँ पे, इसलिए उसको हम लोग स्पाइस गार्डन के नाम से भी केरला को जानते हैं। Most important pharmacological agent and stimulant present in the tea. तो ये कैफीन एक प्रकार की स्टिमुलेटिंग प्रोटीन मानी जाती है, जो कॉफ़ी होता है, चाय होता है ना, उसकी पत्तियों में कैफीन प्रोटीन पाई जाती है जो हमारे आपके बॉडी को स्टिमुलेट करता है। आपने कभी अगर चाय या फिर कॉफ़ी पिया होगा तो आप लोग देखते हैं जब चाय या कॉफ़ी आप लोग पीते हैं, ठीक है, तो आपको एक नई ताजगी सी महसूस होती है, एकदम फ्रेशनेस महसूस होता है। तो किसके कारण होता है? कैफीन एक प्रकार की प्रोटीन होती है, उसके कारण देखने को मिलता है। ठीक है, देखिए इसका थोड़ा सा लंबा क्वेश्चन पूछा है। Eco friendly development that meet and need of human development goal of the present generation without compromise, ठीक है, compromising the ability of future generation to meet their own need is called as, तो इसका मतलब होगा सस्टेनेबल डेवलपमेंट। इसका मतलब ये पूछा गया है कि जैसे बहुत सारे कंट्री के लोग हैं आपस में फ्रेंडली मिल करके एक नए चीज़ के बारे में, फ्यूचर जनरेशन के बारे में मिल करके जो चीज़ की प्लानिंग करते हैं उसको हम लोग सस्टेनेबल डेवलपमेंट के नाम से जानते हैं। Ecographical area in which plant species was originated is called as primary centre of origin. ठीक है, देखिए इसका कहने का मतलब ये है कि ऐसा एरिया पृथ्वी का या फिर किसी स्टेट का या फिर कहीं का भी ऐसा एरिया जहाँ पर भी किसी प्लांट की ओरिजिन होती है उसको हम लोग प्राइमरी सेंटर ऑफ ओरिजिन के नाम से जानते हैं। भाई जाहिर सी बात है जहाँ पे किसी भी चीज़ के चीज़ की पहली बार ओरिजिन होगी उसको वहाँ पे डेवलप किया जाएगा, उसको हम लोग प्राइमरी सेंटर के नाम से जानते हैं। ठीक है, अगला पूछा है आपसे, देखिए इस क्वेश्चन में हॉटस्पॉट से पूछा गया है कि इकोनॉमिकली यूनिक जो रीजन होते हैं उस रीजन को किस नाम से जाना जाता है, तो हॉटस्पॉट के नाम से जाना जाता है, जहाँ पे नए नए स्पीसीज के बारे में चीज़ें होती है, ठीक है। अगला पूछा है which species is known as black gold. Black gold किसको जानते हैं, तो ब्लैक पीपर। ब्लैक पीपर का मतलब आप लोग समझ रहे होंगे जो गोल मिर्च होती है, ठीक है, गोल मिर्च गांव में बोलते हैं, ठीक है, जो काले कलर की होती है, ठीक है, उसको हम लोग ब्लैक गोल्ड के नाम से भी जानते हैं। Seed of Myristica fragrans are the source of nutmeg, ठीक है, नटमेग का जो रिच सोर्स होता है वो किसके सीड से पाया जाता है, सीड ऑफ मायरिस्टिका फ्रेग्रेंस से, ठीक है। चलिए, the three people sorry the three pillars of sustainable development are, अभी आपको बताया गया इकोनॉमिक, इन्वायरमेंट और सोशल, ठीक है। ये लिखा है asafoetida, asofa asafoetida is the obtain from the region sorry resin. Resin यानी कि एक प्रकार का चिपचिपा पदार्थ होता है, ठीक है, जो कि फेरुला आफेसफोटिया से, ठीक है, फेरुला आफेसफोइटिडा, ठीक है, आफेसफोइटिडा, ठीक है, से प्राप्त होता है, जो कि एक प्रकार की रेजिन है। चलिए आगे बढ़िए। कॉफी इज प्रिपेयर्ड बाय या फिर prepared from the which part of Coffea arabica, ठीक है, तो सीड से आप देखते हैं कि चाय की जो सीड होती है, ठीक है, साधारणतः तो पत्तियों से होती है, लेकिन जो कॉफ़ी होता है, कॉफ़ी टी जो होता है चाय की पत्ती से प्राप्त की जाती है, लेकिन जो कॉफ़ी होता है ना वो सीड से प्राप्त की जाती है, ठीक है। चाय की पत्ती चाय होता है वो, वो कॉफ़ी जो होता है वो सीड से प्राप्त होता है, ठीक है। बॉटनिकल नेम ऑफ क्लोव तो जाइजियम एरोमेटिकम, ठीक है, जाइजियम एरोमेटिकम इसका बॉटनिकल नेम है। लौंग यानी कि लौंग का, क्लोव मतलब लौंग होता है, ठीक है। Kalonji is the obtain from the seed, जो कलौंगी होता है, ठीक है, वो किसके सीड से प्राप्त होता है, तो नाइजेला सटाइवा से, नाइजेला सटाइवा से। The criteria on the base of sorry the criteria on the basis of which Nicolia sorry Nicolia even even which Valvo propose the different centre of origin where. तो देखिए जो वाल्वो थे, ठीक है, सॉरी वेविलोव थे, ठीक है, उन्होंने बहुत सारे ओरिजिन ऑफ सेंटर बनाए थे। तो कुछ क्रॉप के फील्ड में, कुछ वाइल्ड के फील्ड में, ठीक है। तो जैसे क्रॉप प्लांट जो साधारणतः होते जो वाइल्ड जंगलों में उगाए जाते, तो दोनों के क्षेत्र में उन्होंने कार्य किया था। Centre of origin of crop plant are also considered as, ठीक है, तो centre of diversity. Which of the following is the centre of origin of rice? तो इंडिया में और जापान में सबसे ज़्यादा मात्रा में राइस को उगाया जाता है। The concept of centre of origin of cultivation was proposed by Vavilov, ये स्टार्टिंग में मैंने आपको बता दिया था। Botanical name of finger millets, finger millets जो होता है, फिंगर मिलेट्स का मतलब समझ रहे, महुआ, ठीक, क्या महुआ, आप लोग सुनने भी होंगे नाम, देखे भी होंगे। तो उसका बॉटनिकल नेम वही आपसे पूछा गया है, तो एलियोसिन कैरास कैराकेना, ठीक है। Which the statement is not true regarding the pearl millets, ठीक है, तो पीलर मिलेट्स के तुल जो उसके तुलना में क्या चीज़ें नहीं है वो आपसे पूछा गया है। जो पीलर मिलेट्स होता है इसमें फाइब्रिन और कैल्शियम ये सब चीज़ें नहीं पाई जाती है, ठीक है, ग्लूटेन भी नहीं पाया जाता है। तो इसमें जो ग्लाइसेमिक इंडेक्स होता है वो ज़्यादा मात्रा में पाए जाते हैं, glycaemic index. Ragi is the rich source of calcium, ठीक है, रागी में क्या होता है, सबसे ज़्यादा मात्रा में कैल्शियम पाई जाती है। Sorghum is the native Africa, ठीक है, सारघम एक प्रकार का प्लांट है, ठीक है, सोरघम जिसको बोलते हैं हम लोग, सोरघम एक प्लांट है जो अफ्रीका में बहुत ज़्यादा मात्रा में पाए जाते हैं, ठीक है। Which is the non alcoholic beverage with aromatic flavour, तो वह टी। देखिए बेवरेज दो प्रकार के होते हैं, एक होता है अल्कोहलिक, एक होता है नॉन अल्कोहलिक। अल्कोहलिक में जिसमें अल्कोहल पाया जाता है, और एक होता है नॉन अल्कोहलिक जिससे आपका टी हो गया, कॉफ़ी हो गया, कहवा हो गया, कोकोआ हो गया, ये सब क्या नॉन अल्कोहलिक है। लेकिन ये भी क्या होते हैं, एरोमेटिक होते हैं, सुगंध भी इसकी आती है, ठीक है। तो उसको ये बताया गया है कि टी है, ठीक, वो नॉन अल्कोहलिक बीवरेज के अंतर्गत आता है। Camellia sinensis is the variety of tree, ठीक है, which is native to the state of Assam. देखिए असम में चाय की खेती की जाती है, जिसको हम लोग नेटिव प्लेस यानी कि उस नेटिव प्लेस के नाम से भी जानते हैं या फिर नेटिव स्टेट के नाम से भी जानते हैं इंडिया का, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे ज़्यादा मात्रा में असम में चाय की खेती होती है, वो भी कैमिला साइनेंसिस, ठीक है।
असम में की जाती है और वहाँ से इसलिए इसको हम लोग नेटिव प्लेस के नाम से भी जानते हैं। सिनेमॉम यानी कि जो आपका सिनेमॉम मतलब वो होता है आपका क्या बोलते हैं उसको, इलायची, ठीक है। जो इलायची होता है सिनेमाम इलायची, वो किससे प्राप्त किया जाता है? तो प्लांट का जो पार्ट होता है, जो छाल होती है, छाल, ठीक है, छाल, प्लांट की जो छाल होती है उससे वो ऑब्टेन किया जाता है, ठीक है। Which is the correctly match, तो राइंड मेस टू नटगम, ठीक है, नटमेग इसका राइट आंसर है। तो यहाँ पे मैचिंग दिया गया था तो पहले से यहाँ पे मैच करके दिखाया गया है, ठीक। चलिए, which chemical compound is present in clove, clove में यूगिनॉल पाया जाता है, ठीक है, eugenol. Which is the native place of black pepper, black pepper का जो नेटिव प्लेस का है तो मालाबार, ठीक है, Malabar coast of India, coast of India, ठीक है। What is the scientific name of cardamom, ठीक है, कार्डमम जो होता है, देखिए यहाँ पे थोड़ी सी मिस्टेक हो गई, तो ये कार्डमम मतलब होता है इलायची और सीनेमॉम का मतलब होता है आपका जो है कि दालचीनी, ठीक है। यहाँ पे मैंने भी बताया था सीनेमॉम के बारे में, कहाँ चला गया यहाँ पे। सिनेमॉम जो होता है, ठीक है, आप मसाले में देखते हो पाया जाता है, जो बार्क से उसके छाल से प्राप्त किया जाता है। जैसे आप लोग यूकेलिप्टस देखते हैं, लिप्टस की छाल जैसे निकलती है वैसे ये भी निकलती है, ठीक है, मसाले में यूज किए जाते हैं। कार्डमम का मतलब होता है आपका जो है कि क्या बोलते हैं उसको, इलायची, ठीक है, तो इलेटर कार्डेमम इसका भी बॉटनिकल नेम होता है। India Institute of Species Research is located at, ठीक है, तो केरला में बहुत सारे स्पीसीज हो पाए, मतलब स्पाइस पाए जाते हैं, ठीक है, इस मसाले वहाँ पाई जाती है, तो इसको हम लोग वहाँ का सेंटर भी बोलते हैं। लेकिन केरला के कोझिकोड में, कोझिकोड में ये स्थित है Indian Research Institute of Spice, ठीक है, केरला के कोझिकोड में। देखिए queen of spice, queen of spice को हम लोग कार्डमम को के नाम से भी जानते हैं, ठीक, तो कार्डमम को हम लोग क्वीन ऑफ स्पाइस के नाम से भी जानते हैं। Gene responsible for dwarfness in wheat is, तो कौन सा जीन होता है जो वीट को छोटा यानी कि ड्वार्फ कर देता है, तो नोरियम टेन जीन पाया जाता है जो उसके लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। Which are the following part of the plant are used in spice, ठीक है, तो भाई स्पाइस के लिए बार्क छाल भी आपने देखा कि सिनेमा में यूज किया जाता है, रूट भी यूज किए जाते हैं, ठीक है, और लीफ भी यूज किए जाते हैं, किसमें, स्पाइस के रूप में, ठीक है।
Rio de Janeiro is variety of ginger, यानी कि जो जिंगर होता है, अदरक होता है, ठीक है, तो रायो डी जेनेरियो एक प्रकार की वैरायटी है, ठीक है, जो जिंगर की है, यानी कि आपके, अ, अदरक की, ठीक है। A milk like preparation can be made from the seed, ठीक है। तो देखिए इसने ये कहा जो सोयाबीन होता है, ठीक है, उससे क्या होता है, मिल्क की भांति सीड से जो सोयाबीन होता है वो सीड से ऑब्टेन किया जाता है, जिसमें बहुत सारे क्या होते हैं, विटामिन, प्रोटीन, बहुत सारी चीज़ें होती है। जैसे दूध में हर प्रकार की चीज़ पाई जाती है, वैसे जो सोयाबीन होता है उसमें भी हर प्रकार की चीज़ें पाई जाती हैं। चलिए, in which year of UN United State, ठीक है, यूनाइटेड नेशन जिसको बोल सकते हैं, General Assembly constituted a community on sustainable C N D, ठीक है, तो उन्नीस सौ बानवे, ये डेट ऑफ बर्थ हमको ज़्यादा नहीं पता है किसी का, ठीक है। फिर आपसे पूछा गया है जो एस, एस डी जी है, ठीक है, उसमें कितने गोल्स होते हैं, तो उसकी संख्या है सत्रह, ठीक है। When natural source extracted is the equivalent to the nature capacity of replenish it's come under तो सस्टेनेबिलिटी, ठीक है। ये भी हम लोग बताए थे एजेंडा इक्कीस के बारे में, जो कि ठीक है, जो ये बताता है कि बहुत सारे कंट्री मिल करके, ठीक है, प्लान किए थे कि ना भाई ऐसी वैरायटी बनाई जाए जिसमें मिल करके सारे देश कार्य करें, ठीक है। स्वीट कॉर्न, स्वीट कॉर्न का मतलब होता है कॉर्न, यानी कि वो मेज के बारे में बताया गया है, स्वीट कॉर्न मेज के बारे में, जिसमें जिया मेज, कार्बर, सेक्रेटा, ये सब चीज़ें आती हैं, ठीक है। पॉपकॉर्न, देखिए स्वीट में कॉर्न और पॉपकॉर्न, यानी कि पॉपकॉर्न आप लोग सुनते हैं, ठीक है, तो ये दोनों स्वीट कॉर्न और पॉपकॉर्न ये दोनों मेज की वैरायटी है, मेज मतलब मक्के की वैरायटी है, ठीक है। तो पॉपकॉर्न भी एक प्रकार की मेज की वैरायटी है, जिस-, जिसमें क्या होता है, जिया मेज, वर, वरटा शर्ट होता है, ठीक है। Sweet corn is the result of, sweet corn क्या होता है, जो कि नेचुरली पाया जाता है, ठीक है। ये क्या करता है, रिसेसिव जो mutation होते हैं उसके कारण इसमें ज़्यादा मात्रा में शुगर और स्टार्च पाए जाते हैं। स्यूडोसीरियल क्या है, तो स्यूडोसीरियल आपका सोरघम, बुकवीट और मिलेट्स, ये सब चीज़ें हैं। Central rice research of institute कहाँ पे है, कटक में, ठीक है। यहाँ से क्वेश्चन ये देखने को आपको जरूर से मिलेगा कि सेंट्रल राइस रिसर्च इंस्टीट्यूट कहाँ पे है, कटक में।
ओराइजा सटाइवा किस फैमिली से? तो ग्रेमिनी। तो मैंने बताया कि मेज की जितने भी फैमिली है वो ग्रेमिनी या पोएसी फैमिली से बिलोंग करती है। पोएसी फैमिली को ग्रेमिनी फैमिली के नाम से भी जानते हैं। Oil seed crop is, oil seed यानी कि ऐसे कौन से प्लांट है जिससे ऑयल सीड क्रॉप ही कह सकते हैं, यानी कि तेल उससे प्राप्त किए जाते हैं। तो एरेकिस हाइपोजिया, ठीक है, ये क्या है? ऑयल सीड प्लांट है। बार्ली का क्या नाम है कॉमन नेम? तो बार्ली का जो कॉमन नेम है वो हार्डमम उलगेर है, ठीक है। एजेंडा 21 कौन लागू किया था? तो रियो जी जानेरिया समिट एक साइंटिस्ट आप कह सकते हैं, आप कह सकते हैं कि थे, उन्होंने इसको रियो डी जानेरिया समिट ने इसको तो, अ, एजेंडा 21 को लाया था। कस्तूरी एंड माही, ठीक है, Kasturi and Mahi Sugandha is important variety for the rice, ठीक है। कस्तूरी, राइस, माही, सुगंधा, ये सब क्या है? ये सब राइस की वैरायटी है। Which are the incorrect combination in the plant and family, ठीक है। तो यहाँ पे देखा गया जो ग्राम होते चने होते हैं फेबेसी फैमिली से, वीट गेहूँ पोएसी फैमिली से होता है, ठीक। सनफ्लावर एस्टेरेसी फैमिली है और मेज साइप्रस फैमिली, यही चीज़ गलत है। मेज भी किस फैमिली से? पोएसी फैमिली से, यही गलत यहाँ पे है, ठीक। राइजोम आपको पता है जिंगर जो अदरक होता है वो राइजोम होता है, ठीक है, जो स्पाइस के रूप में प्राप्त होते हैं। गोल वन सस्टेनेबल डेवलपमेंट क्या है? In poverty in all form, ठीक। चलिए आगे बढ़िए। The word cereals is derived from, word जो सब सीरियल वर्ड शब्द है वो कहाँ से डिराइव्ड किया है? तो वह रोमन वर्ड है, ठीक है, रोमन है, ठीक है, रोमन गिनती आप लोग सुनते हैं वो है। Which is the incorrect combination of the plant its botanical name. यहाँ पे देखिए बॉटनिकल नेम पूछा गया है किसका, किसका गलत है वो आपसे पूछा गया है, ठीक। Garden pea, Cajanus cajan, chicken pea, Cicer arietinum, pod bean, Vicia faba और मूंग बीन विग्ना रेडियाटा। तो गार्डन पी है, ठीक है, इसमें इसके बॉटनिकल नेम के बारे में पूछा था तो यही यहाँ पे गलत हो जाएगा। Which is the incorrect combination of spice and its botanical name, ठीक है, तो ब्लैक पेपर, ठीक है।
लास्ट क्वेश्चन है आपका, which is the largest family, sorry, which is the largest and nearly equus, uh, equites family of the monocotyledon flowering plant Poaceae family. देखिए जो पोएसी फैमिली है वो सबसे बड़ी फैमिली है, लेकिन ये सबसे, देखिए सबसे बड़ी फैमिली कौन सी है? पोएसी फैमिली, किसमें? मोनोकाट प्लांट में, ठीक है, सबसे लार्जेस्ट फैमिली है मोनोकाट प्लांट में। तो ये रहा आपका 85 क्वेश्चन। नेक्स्ट लेक्चर में हम आपको सेकेंड यूनिट के एमसीक्यू के बारे में बताएंगे, ठीक है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में नए टॉपिक के साथ, न्यू यूनिट के साथ।